हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अचारी पुलाव की बहुत झटपट और इजी वाली रेसिपी, जो कि इतनी मज़ेदार और चटपटी बनती ना, एक बार बनाओगे तो हमेशा इसे ही बनाओगे। इसके साथ सर्व करेंगे हम ठंडा ठंडा cucumber का रायता। समर के दिनों में ना ये रायता पेट में बहुत ज़्यादा ठंडक पहुँचाता है, इसे बनाना तो ज़रूर बनता है और बड़ा ईजी सा रेसिपी है। तो चलिए पहले हम देखते हैं पुलाव के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। पुलाव के लिए हमें चाहिए बहुत सारी सब्जियाँ। यहाँ पर मैंने लिए ग्रीन बीन्स, फूल गोभी, मटर, गाजर, आलू और पनीर। यहाँ पे हम गाजर लेंगे एक मीडियम साइज़, आलू एक मीडियम साइज़, मटर लिए एक छोटी कटोरी, फूलगोभी एक छोटी कटोरी, पनीर छोटी कटोरी और डेढ़ कटोरी लिए है ग्रीन बीन्स। ग्रीन बीन्स का क्रंच बहुत अच्छा आता है। एक छोटा चम्मच लेंगे कलौंजी, डेढ़ छोटा चम्मच लेंगे हरी सौंफ, एक छोटा चम्मच लेंगे जीरा, डेढ़ या दो चम्मच ले सकते हो आप खड़ा धनिया, दो लिए हैं तेज़पत्ता, एक इंच अद, एक इंच दालचीनी, दो हरी इलायची, पाव चम्मच मेथी दाना, दस लौंग और पाँच लिए हैं हमने, सॉरी दस काली मिर्च है और पाँच लौंग है, ठीक है। इससे बनाएंगे हम चटपटा सा अचारी मसाला। अब आप सोचो कि अचारी मसाला है और पीली राई क्यों नहीं है इसमें? पीली राई नहीं, यहाँ पे मैं पीली सरसों नहीं, मतलब राई यूज़ करने वाली हूँ, वो भी तड़के में, ठीक है। आप अगर आपके पास हो पीली सरसों तो आधी छोटी चम्मच पीली सरसों भी डाल देना, ज़्यादा नहीं डालनी है, ठीक है। यहाँ पे मैंने पाँच से छः डाल दिए कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से ना बहुत अच्छा कलर आएगा। अच्छे से इसे भूनना है और इस पुलाव में ना कोई भी सूखा मसाला नहीं डलेगा। जो ये मसाला बना रहे हैं ना हम, इसी में हम पुलाव को पकाने वाले हैं। तो अच्छे से इसे मिक्स करो और भूनना तब तक है जब तक कि जीरे की अच्छी सी सौंधी सी खुशबू नहीं आती। जीरा सबसे लास्ट में भूनता है तो, और लो फ्लेम पे भूनना है, हाई फ्लेम पे भूनोगे सारे कच्चे मसाले जल जाएंगे, तो लो फ्लेम पे भूनना। और that's it, इसको ग्राइंड कर लो। दरदरा भी चाहते हो तो दरदरा करो या फिर बारीक चाहते हो तो बारीक कर सकते हो। यहाँ पे हमें चाहिए बाकी तड़का लगाने के लिए प्याज, टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ प्याज, उनको हम लंबा लंबा कट कर लेंगे। दो मीडियम साइज़ टमाटर बारीक कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले जैसे कि राई, एक चक्रफूल लिया है और बड़ी इलायची दो लिए हैं। एक बड़ा चम्मच भर के मैंने लिया है जिंजर गार्लिक का पेस्ट और ये जो हमने बनाया था अचारी मसाला, वो अचारी मसाला है। कड़ी पत्ता लेंगे तीन डंठल। कड़ी के पत्ता को बिल्कुल स्किप मत करना, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे हमने लिया है बारह टेबल स्पून ऑयल। थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डलेगा इस पुलाव में क्योंकि चटपटा अचारी पुलाव बना रहे हैं ना। तो इसमें खड़े मसाले डाल दिए। खड़े मसाले में क्या लाया था हमने, राई, एक चक्रफूल, दो बड़ी इलायची, कड़ी पत्ता डाल दिया है, प्याज डाल दिया है। अच्छे से मीडियम फ्लेम पे इनको भूनो। प्याज को बिल्कुल ब्राउन नहीं कराना है, प्याज को हमें कराना है गुलाबी सुनहरा। तो गुलाबी सुनहरा होने तक प्याज को आपको पका लेना है। जब तक हमारे प्याज पकते हैं तब तक हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट, आप चाहो तो फ्रेशली कुटा हुआ भी डाल सकते हो। यहाँ पे मैं रेडीमेड वाला क्यों यूज़ कर रही हूँ, रेडीमेड वाले में ना विनेगर होता है तो उससे भी ना एक खटास आ जाती है और जो चटपटा पुलाव है ना हमारा अचारी पुलाव, तो उसका स्वाद और निखर के आएगा। रॉ वाले में ना थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आता है और उसमें खटास भी नहीं होती।
जब भी बाज़ार का रेडीमेड वाला अदरक लहसुन आप यूज़ करते हो ना तो उसे लो फ्लेम पे अच्छे से आपको पका लेना है, जिससे कि ना वो विनेगर की स्ट्रॉन्ग स्मेल है ना वो चली जाए और लो फ्लेम पे ही पकाना, हाई फ्लेम पे वो जल्दी जल जाता है। ठीक है तो इसे अच्छे से दो से तीन मिनट तक आपको पकाना है। दो से तीन मिनट के बाद जब स्मेल चली जाती है ना विनेगर की, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आपका प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से पक चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम हमारा Achari Masala. जैसे ही Achari Masala आप ऐड करोगे ना तड़के में, आपका पूरा घर महकने लगेगा अचारी स्मेल से। इतनी खुशबू आती है इसकी, इतनी सौंधी सौंधी पूरा घर महक उठता है। तो जब ये मसाला बनाओगे और तड़के में डालोगे ना, तभी बच्चे आके बोलने लगेंगे क्या बना रहे हो। तो यहाँ पे इसमें ऐड कर दिया है मैंने टमाटर। टमाटर आप ना देखिए, दो मीडियम साइज़ टमाटर मैंने डाले हैं, दो मीडियम साइज़ प्याज मैंने लिए हैं। प्रपोर्शन हमें सेम लेना है। आप चाहो तो थोड़ा खट्टा पसंद करते हो तो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हो, बट इस पुलाव में ना मैं दही भी ऐड करने वाली हूँ, इसलिए टमाटर की खटास मैंने थोड़ी कम रखी है। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और टमाटर को हमें अच्छे से गलाना है। ये प्रोसीजर थोड़ा लेंदी लग सकता है आपको, बट देखिए जब भी कोई अच्छा खाना बना रहे हो ना आप, तो थोड़ा सा टाइम तो देना पड़ेगा यार। रेस्टोरेंट में भी आप देखो इमीडिएट डिश आपको सर्व नहीं की जाती है, थोड़ा वेट तो करना पड़ता है, because slow cooking में ही वो स्वाद निखर के आते हैं। तो ये देखिए टमाटर ना हमारे खड़े खड़े दिख रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हो, इसमें ना थोड़ा सा पानी का छींटा मार दो और छींटा मारने के बाद इसे ढक के पका लो। टमाटर गल ना जाए ना तब तक उनको पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना स्वाद आपका बिल्कुल टमाटर का निखर के नहीं आएगा। तो इसे देखिए मैंने पहले तीन मिनट पकाया था, फिर पानी डाल के मैंने पाँच मिनट अच्छे से पका लिया है। टोटल आठ मिनट तो आपके इसी में लग जाने, बट जो मसाला एकदम अच्छे से पकेगा ना, बहुत अच्छा स्वाद रिलीज़ होगा। यहाँ पे मैं दो मीडियम साइज़ डाल रही हूँ दही के। दही को मैंने छाना नहीं है, डायरेक्ट वाला दही आप यूज़ कर सकते हो। दही को भी आपको अच्छे से पकाना है दो से चार मिनट तक। दही को भी अच्छे से पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लो फ्लेम पे, दही नहीं तो फट सकता है आपका। ये देखिए कितना सुंदर सा कलर आया है, देख सकते हो आप, इतना बढ़िया खुशबू आ रही थी ना। एक बार इस पुलाव को ज़रूर बनाना और अंत तक रेसिपी देखना, थोड़ी लेंदी लग रही होगी आपको, शायद आप बोर भी हो रहे होगे, पर ज़रूर देखना यार, वर्थ है ये रेसिपी। यहाँ पे मैंने डाल दी हैं सारी सब्जियाँ। सब्जियों में ना मैंने ग्रीन बीन्स ज़्यादा लिए हैं। ग्रीन बीन्स का जो क्रंच आता है ना पुलाव में, आहा बहुत बढ़िया आता है। तो यहाँ पे ना पनीर आप थोड़ा बाद में ऐड कीजिएगा, क्योंकि सब्जियाँ पकने में टाइम लेती है, पनीर आपका टूट सकता है, इसलिए पहले थोड़ा सब्जियों को पका लो, ज़्यादा नहीं, दो से तीन मिनट तक मसाले में सब्जियाँ भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वन पॉट रेसिपी को यूँ ही बदमा बदनाम किया हुआ है कि वो बहुत जल्दी बन जाती है। वन पॉट रेसिपी में भी कभी-कभी वक्त लगता है, बट वो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनती है। तो वक्त लगने दीजिए, बट स्वादिष्ट खाना बनाइए। यहाँ पे मैंने बासमती चावल लिए हैं दो कटोरी, इनको मैंने 45 मिनट्स अच्छे से भिगो के रखा था, उसके बाद मैंने इन्हें छान लिया है। अब इसमें आप देखो दो कटोरी मैंने चावल यूज़ किए हैं, तो मैं तीन कटोरी ही पानी डाल रही हूँ। तो एकदम डबल पानी नहीं डालना है, मतलब दो कटोरी के लिए चार कटोरी पानी नहीं डालना है, एकदम चिपचिपे चावल बनेंगे, तीन कटोरी ही डालना, बहुत अच्छा स्वाद आएगा।
अब देखिए, हमने चावल को थोड़ा सा मैंने एक से दो मिनट तक भूना था, एकदम हल्की करची चला के हाँ चावल टूटने नहीं चाहिए। फिर मैंने पानी डाल दिया है और सीटियाँ लगाने के लिए रख दिया है। तब तक हम ककुम्बर का रायता बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो ककुम्बर को छिलका निकाल के अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। आधी छोटी चम्मच लिया है भुने हुए जीरे का पाउडर, एक कटोरी बड़ा कटोरी लिया है दही, आधी कटोरी लिया है धनिया पत्ता और एक छोटा चम्मच लिया है लाल मिर्च पाउडर। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहले मैं दही को ले लूँगी, ये छाना हुआ दही है, ठीक है। इसको अच्छे से विस्कस से एकदम क्रीमी फॉर्म में आपको तब्दील कर लेना है। जब ये एकदम क्रीमी फॉर्म में आ जाए तब इसमें हम डाल देंगे हमारी ककड़ी जो हमने कद्दूकस कर ली थी, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस पर डालेंगे हम हमारा धनिया पत्ता, जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। स्वाद अनुसार नमक ना जब आप सर्व करने वाले हो तब डालना, नहीं तो बहुत ज़्यादा पानी छूटता है दही और ककड़ी को, तो वो इमीडिएट मत डाल दीजिएगा। जब आपका पुलाव बिल्कुल रेडी हो जाए, प्लेटिंग हो जाए, तब स्वाद अनुसार नमक इसमें ऐड कर देना। ये देखिए जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर ना इसमें बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो इसे ज़रूर डालना, स्किप कोई भी चीज़ नहीं करनी है। और इसको बना के आप फ्रिज में रख दो, तब तक देख लेंगे कि हमारा पुलाव रेडी है या नहीं। तो ये रेसिपी ना बहुत ज़्यादा ईजी है बट बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। देखिए कितनी सुंदर दिख रही है ना, तो इसे ज़रूर बनाना। अच्छी लगी तो like, share and subscribe to my channel. तो चलिए अभी पुलाव के हाल देख लेते हैं कि पुलाव हमारा पक्के रेडी है या नहीं। और पुलाव की देखिए मैंने सिर्फ एक सीटी लगाई है और भाप पे उसे अच्छे से पकने दिया है। जब भी आप कोई बासमती राइस का पुलाव बनाओ और स्ट्रॉन्ग कुकर हो, देखिए मैंने अभी न्यू वाला कुकर लिया है तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इसको वन सीटी में अच्छे से पक जाता है। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना, सारी सब्जियां ऊपर आ गई है। वो आप देख रहे हो कि स्टार फूल कितना सुंदर दिख रहा है उसके ऊपर। तो ये हमारा पुलाव बनके बिल्कुल रेडी है। शानदार सी रेसिपी है, एकदम थोड़ी लेंदी है बट बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। रेस्टोरेंट का पुलाव भूल जाओगे यार, बिरयानी क्या है इसके सामने, एक बार तो ज़रूर बनाना। और चावल तो देखो कितने खिले खिले बने हैं। और इसी के साथ हमारा Achari Pulao बनके बिल्कुल रेडी है। इसको सर्व करेंगे हम cucumber के ठंडे ठंडे रायते के साथ। रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हाँ थोड़ी लंबी थी बट खाने में बहुत ज़्यादा स्वाद है। अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe to my channel. Bye bye everyone, अपना ख्याल रखना।